अस्सलाम वालेकुम everyone, welcome to pro architecture studio. दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा कि एक फ्लोर प्लान के अंदर डोर्स को ऐड करने से पहले उनके लिए जो ओपनिंग्स होती हैं उनको हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं, क्योंकि किसी भी एक फ्लोर प्लान के अंदर डोर्स को ऐड करने से पहले उनके लिए स्पेस बनाया जाता है, यानी उनकी ओपनिंग्स बनाई जाती हैं। तो इंशाल्लाह आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के साथ डिटेल में शेयर करूंगा कि इन ओपनिंग्स को हम कैसे क्रिएट कर सकते हैं। So without any delay let's get started. तो सबसे पहले हम डोर्स की ओपनिंग बनाते हैं। ओपनिंग बनाने से पहले डोर्स के साइज फर्स्ट ऑफ ऑल मैं आप लोगों के साथ शेयर कर देता हूँ। रूम्स के लिए डोर्स के साइज होते हैं वो थ्री फीट सिक्स इंच होते हैं, यानी फोर्टी टू इंच। और बाथरूम के लिए जो डोर के साइज होते हैं वो टू फीट सिक्स इंच होते हैं, यानी थर्टी इंच। इस तरह जो किचन का डोर का साइज़ होता है वो होता है थ्री फीट यानी थ्री सिक्स इंच। जो एंट्रेंस का मेन डोर होता है यानी लिविंग हॉल के लिए रखा जाता है उसका साइज़ रखा जाता है फाइव फीट और सिक्स फीट। इस तरह जो ड्राइंग डाइनिंग के लिए रखा जाता है वो भी नॉर्मली थ्री फीट सिक्स इंच यानी फोर्टी टू इंच रखा जाता है। सबसे पहले मैं प्लान में जाता हूँ। सबसे पहले हम बैक साइड से हम स्टार्ट करते हैं। इसमें हम देखिए मेन वॉल के साथ एक छोटी सी वॉल है, फिर उसके बाद ओपनिंग स्टार्ट हो रही है डोर की और फिर वॉल कंटिन्यू हो रही है। ये ओपनिंग क्या होती है, आपने देखा होगा कि डोर्स को हम जब खोलते हैं तो उसकी बैक साइड पर एक छोटा सा एक वॉल का टुकड़ा होता है जिसको नॉर्मली शोल्डर कहा जाता है। तो ये शोल्डर इसलिए रखा जाता है कि जब हम डोर को ओपन करते हैं तो डोर का जो हैंडल होता है वो हमारी वॉल के साथ समटाइम कनेक्ट नहीं होता, जिसकी वजह से ये जो सीमेंट, प्लास्टर या पेंट होता है वो ख़राब नहीं होता। तो सबसे पहले हम इस ओपनिंग को लगाने के लिए ये जो शोल्डर लगाते हैं तो ये शोल्डर हमेशा फोर पॉइंट फाइव इंच का लगाया जाता है। मैं इसको सबसे पहले ड्रॉ करता हूँ। उसके लिए मैं सबसे पहले ऑफसेट लगाता हूँ, O enter four point five shift inch enter, और मैं इस लाइन से अंदर की तरफ ऑफसेट लेता हूँ और मैं इस लाइन को सबसे पहले एक्सटेंड करता हूँ, या एक्सटेंड करने से पहले मैं इसका अगेन ऑफसेट ले लेता हूँ डोर की ओपनिंग के लिए। तो ये हमारे पास बाथरूम है। बाथरूम का जो डोर का साइज़ होता है वो जैसा कि मैंने आपको बताया टू फीट सिक्स इंच होता है। तो हम यहाँ से ओ एंटर करेंगे और two feet six shift inch enter करूंगा और यहाँ से इस लाइन को सिलेक्ट करके यहाँ तक ऑफसेट ले लेता हूँ और मैं अगेन एस्केप का बटन प्रेस करता हूँ और अपनी कमांड से एग्जिट हो जाऊंगा। अब मैं इन लाइंस को यहाँ तक एक्सटेंड करवाना चाहता हूँ। एक्सटेंड की कमांड प्रेस करूंगा, ई एक्स एक्सटेंड, इस लाइन को सिलेक्ट करूंगा, देन इस लाइन को सिलेक्ट करूंगा और इन दो लाइंस को और ये जो अंदर वाली लाइंस को इनको मैं ट्रिम कर दूंगा। तो उसके लिए मैं ट्रिम की कमांड टी आर इंटर, इस लाइन को सिलेक्ट करूंगा, देन इस लाइन को, देन इस लाइन को। तो ये देखिए इस तरह एक डोर की ओपनिंग हमारे पास आ चुकी है। इस तरह इसकी भी एक ओपनिंग बना लेते हैं। अगर हम डोर के लिए नई ओपनिंग बनाना चाहें तो वो भी बना सकते हैं, अदरवाइज जो ऑपोजिट साइड पर एक डोर हमने क्रिएट किया है वही सेम साइज की ओपनिंग दूसरी साइड पर भी आनी है, तो उसके लिए हम मिरर की कमांड का यूज़ करेंगे। जैसा कि मैं इन लाइंस को सबसे पहले सिलेक्ट करता हूँ ऐसे करके। अदरवाइज मैं इनको ऐसे भी सिलेक्ट कर सकता हूँ इन लाइंस को, और मैं अपने कीबोर्ड से प्रेस करूँगा कमांड एम आई, मिरर की कमांड, ओके। और मैं first of all middle point select करूंगा तो ये देखिए इनके बीच में मिडिल पॉइंट हमारा ये वाला भी आ रहा है और ये वाला भी और ये वाला भी। तो मैं आउटर मिडिल पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ और मैं ऊपर की तरफ माउस को ड्रैग करके क्लिक करता हूँ और फिर इंटर करता हूँ। तो ये देखिए ये ही सेम ओपनिंग हमारी यहाँ पर प्लेस हो चुकी है। तो इसको मैं सिंपली यहाँ से ट्रिम कर दूंगा, T R enter trim, okay. देखा है कितना सिंपल मेथड है। इस तरह भी हम ओपनिंग को ऑपोजिट साइड पर मिरर कर सकते हैं। ओके, अब आते हैं, ये एक डोर है, तो ये डोर भी टू फीट सिक्स इंच का ही है क्योंकि ये थ्री फीट की हमारे पास वाइड पैसेज है हमारे पास। तो डोर की ओपनिंग के लिए सबसे पहले आप देखिए कि ये मिडल मिडल में रखा गया है। तो अब मैं यहाँ से डोर की एक ओपनिंग बना लेता हूँ। मैं जिसके लिए सबसे पहले मैं एक मिडल लाइन लगाऊंगा, इसके अंदर मैं एल प्रेस करूँगा और यहाँ से मैं एक मिडल लाइन ऐसे लगा लेता हूँ। तो अब हमने यहाँ पर एक टू फीट सिक्स इंच की एक ओपनिंग बनानी है। याद रखिए कि एक फीट में ट्वेल्व इंचेस होते हैं, ओके। तो दो फीट हमारे पास हो गए ट्वेंटी फोर इंच और वो ऊपर वाले जो सिक्स इंच है वो हम इसमें ऐड करते हैं तो थर्टी इंच बन जाएंगे। तो थर्टी इंच का हाफ हमारे पास होगा फिफ्टीन इंच। तो हम फिफ्टीन इंच का ऑफसेट इस तरफ लेंगे लेफ्ट साइड पर और फिफ्टीन इंच का ऑफसेट राइट साइड पर लेंगे, ओके। तो मैं यहाँ से कीबोर्ड से कमांड प्रेस करता हूँ ओ इंटर, मैं फिफ्टीन प्रेस करता हूँ और इंटर करता हूँ और यहाँ से मैं ऑफसेट लेता हूँ इस तरफ, फिर इस तरफ से इस तरफ लेता हूँ और मिडल वाली लाइन को सिलेक्ट करके मैं ई इंटर करूँगा और डिलीट कर दूंगा, इरेज। ओके, अब मैं इन लाइन को डिलीट करता हूँ, मैं ट्रिम कर देता हूँ, जिसके लिए मैं टी आर इंटर इसको भी डिलीट कर दूंगा और इसको भी डिलीट कर दूंगा। ओके, अब देखिए कि इन लाइन को मैं इन इनके साथ वॉल की लाइन के साथ मैच करना चाहता हूँ। मैं अगेन कमांड प्रेस करूँगा एम ए, इस लाइन को इस लाइन के साथ मैच कर दूंगा मैं इस तरह। ओके, अब नीचे आते हैं तो ये देखिए यहाँ पर डोर नहीं है, इट मीन ये पैसेज ओपन है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसको ओपन करेंगे, फिर ये वाले डोर हम क्रिएट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल मैं इसको इन लाइंस को एक्सटेंड करता हूँ, जिसके लिए कमांड प्रेस करूँगा ई एक्स इंटर, इस लाइन को एक्सटेंड करूँगा और फिर इस, इस लाइन को एक्सटेंड करूँगा। और अब मैं कमांड प्रेस करता हूँ टी आर इंटर और इस लाइन को सिलेक्ट करता हूँ और मैं इस लाइन को सिलेक्ट करके नॉर्मली ई इरेज कर दूंगा। और अब मैं बेडरूम्स के डोर्स के लिए भी ओपनिंग बना लेता हूँ, जिसके लिए मैं सबसे पहले 4.5 इंच का शोल्डर बनाऊंगा, जिसको ऑफसेट में लूँगा ओ इंटर 4.5 इंटर, यहाँ से मैं ऑफसेट लूँगा और फिर यहाँ से भी मैं ऑफसेट ले लेता हूँ, क्योंकि दोनों रूम्स का डोर का साइज़ या डोर के ओपनिंग का साइज़ एक ही है हमारे पास। तो अब मैं डबल इंटर करता हूँ। अब यहाँ से थ्री फीट सिक्स इंच इंटर करूँगा। जो बेडरूम के डोर का साइज़ होता है वो हमारे पास थ्री फीट सिक्स इंच होता है, तो थ्री फीट सिक्स इंच इंटर, इसका भी मैं ऑफसेट ले लेता हूँ, फिर इसका भी अंदर की तरफ ऑफसेट ले लेता हूँ। तो इसको मैं एक्सटेंड कर लेता हूँ ई एक्स इंटर, इस लाइन को भी मैं एक्सटेंड कर लेता हूँ, फिर इस लाइन को भी, इस तरह इस लाइन को भी और इस लाइन को भी एक्सटेंड कर लेता हूँ। और इन लाइंस को मैं ट्रिम कर लेता हूँ, टी आर इंटर, इसको भी मैं ट्रिम कर लेता हूँ, इसको भी, इसको भी और इसको भी, और इस तरह इन लाइंस को मैं इस तरह ट्रिम कर लेता हूँ। और अब हम किचन के डोर की ओपनिंग बनाते हैं। तो इस तरह हम AutoCAD में डोर्स वगैरह के लिए ओपनिंग इस तरह बना सकते हैं। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और अगर आप मेरे इस चैनल पर न्यू हैं तो मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।